हेलो फ्रेंड्स मेरे स्पामिस्ट्री एंड स्टॉलजी वीडियो चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम अनायलसिस करेंगे से हैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सेखने के लिए मिलती हैं तो as usual शुरू करूँगा fingers के analysis से उसके बाद चेक करेंगे fingers की setting को and mounts को और सबसे last में हम चेक करेंगे lines को इस तरह से पुरे hand का जो analysis हम complete करेंगे तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ साथ सा draw करता जाओंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो बनवाना चाहते हैं या phone consultation लेना चाहते हैं तो आप हमें whatsapp के जरीए signal के जरीए या फिर टेलेग्राम के जरीए message send कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक square shape में नजर आ रही है जो indicate करती है एक hard working type की nature को और अगर इनकी fingers को check किया जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं fingers काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही हैं और खास तार पर अगर देखें तो इनकी index finger यहाँ पर आपको बहुत अच्छी length में नजर आएगी यह finger जिससे हम ब्रसपती यानि गुरू की finger भी कहते हैं अगर अच्छी लंबाई में हो अच्छी thickness में मौचूद हो तो native काफी knowledgeable रहता है साथी साथ थोड़ी सी egoistic टाइप की personality भी रह सकती है लेकिन इस finger का अच्छी लंबाई में होना native को काफी अच्छी leadership qualities भी दलवाता है यह लोगों की सभी fingers थिक होती है ऐसे व्यक्ति की energy and stamina भी भरपूर रहता है शनी finger की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत अच्छी लंबाई में शनी finger native को काफी hard working nature का बनाती है ऐसे व्यक्ति एक disciplined type की personality होते हैं अनुशाशन प्रिया और नयाई प्रिया type की nature ऐसे native की रहती है काफी अच्छी लंबाई में इस finger का होना एक बहुत अच्छी social circle को indicate करता है ऐसे native काफी creative nature के होते हैं काफी अच्छी artistic qualities ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं जिनकी सूरे finger अच्छी लंबाई में हो अगर हम बात करें इनकी mercury finger की अब यहाँ पर देखेंगे बहुत अच्छी length में mercury finger नजर आ रही है सूरे finger के top phalanche तक पहुँचती हुई इस तरह की लंबी mercury finger का होना native के strong communication skills को दर्शाता है काफी अच्छी ऐसी qualities काफी अच्छा business equipment काफी अच्छे communication skills ऐसे व्यक्ति के भीतर रहते हैं जिनकी यहाँ finger बिलकुल सीधी हो और लंबाई में सूरे finger के top phalanche तक पहुँच जाए सभी fingers के उपर आपको कुछ सीधी खड़ी रिखाएं भी नजर आएंगी इस तरह की रिखाओं का होना काफी positive माना जाता है अब देख सकते हैं कुछ इस तरह की बारीक रिखाएं इनकी सभी fingers के उपर मौचूद हैं ऐसी रिखाओं का होना native को मिलनसार सभाव का बनाता है native को independent सभाव का बनाते हैं ऐसे व्यक्ति थोड़ी जिदी nature के भी होते हैं और जो काम करने की ठान लेते हैं उसको करकर ही दम लेते हैं कुछ इस तरह का सभाव fingers के बीच में बनने वाले gaps native को देते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी mounts को उसके बाद ह एक line draw करता हूँ तो कुछ इस तरह है कि एक रेखा बनती हुई जिसमें आप देख सकते हैं इनका गुरू परवद शनी और इनका सूरिया तीनों ही high set हैं तीनों mounts को बहुत अच्छी space मिलती हुई जबकि इनका जो mercury mount है यहां से आपको हलका सा low set होता हुआ नजर आएगा जिस वज़े से थोड़ी shy nature रह सकती है अब देख सकते हैं overall mercury mount हलका सा low set जरूर है लेकिन बिलकुल भी कमजोर नहीं है यहां पर कुछ खड़ी रिखाएं भी मौचूद हैं जिसकी वज़े से native के communication skills काफी बहतर हो जाते हैं और इस finger काफी अच्छी लंबाई में होना native को mercury क अच्छे results दिलवाता है अगर हम बात करें इनके सूर्य मौंट की तो आप यहां पर देखेंगे सूर्य मौंट का जो area है दबता हुआ आपको नजर आएगा इस mount का दबना अच्छा नहीं माना जाता सूर्य मौंट के दबने की वज़े से native को यश मिलने में कमी महसूस हो सक तो आपको यहां मौंट बिल्कुल flat नजर आएगा जिस वज़े से native को जीवन में काफी महनत करनी पड़ सकती है हाथ में शनी रेखा को देखा जाया तो आपको यहां पर एक रेखा नजर आएगी उसके बाद overlapping के साथ यहां रेखा आगे बढ़ती हुई जिस वज़े से native क जीवन में उतार चड़ा भी रहेंगे लेकिन 30 के आसपास की age के बाद काफी अच्छी तरक्की मिलने की समभवनाई भी रहती है और खास तोर पर जो यहां रेखा है जिसको हम mind की line कहते हैं इसके बिलकुल पास से इस रेखा का बहुत अच्छे से चलना strong होना 36 की age के बाद native को बहुत अच्छी तरक्की दिलवाने में help करता है इस तरह के बीच बीच में breaks का होना और overlapping के होने की वज़े से थोड़े उतार चड़ाव ऐसे व्यक्ति के जीवन में रह सकते हैं अगर आप देखेंगे इनके इस area में आपको इस तरह का एक partial girdle of Venus बनता हुआ भी नजर इस तरह का जो यह है अधूरा girdle of Venus इनके हाथ में बन रहा है इसकी वज़े से native की रूची creative चीजों में entertainment industry में हो सकती है इस तरह का अधूरा girdle of Venus बनना native को moody सभाव का भी बनाता है ऐसे व्यक्ति को mood swings की दिक्कत का सामना भी जीवन में करना पर सकता है और ऐसे native का mood जो है कई बर अचानक से बहुत अच्छा हो जाता है और कई बर अचानक से बिलकुल off हो जाता है इस तरह की संभावनाएं भी इस तरह का girdle of Venus जो खासता और पर partial हो व्यक्ति को देता है अगर हम बात करें इनके गुरू परवत की तो काफी उभरा हुआ ब्रिस्पति माउंट एक गुरू परवत पर आपको कुछ इस तरह की रिखाएं नजर आएंगी जो नीचे से उपर की तरफ चलती हुई ऐसी रिखाएं अगर हाथ में हो तो बहुत अच्छी तरक्की व्यक्ति के जीवन में रहती हैं ऐसी छोटी-छोटी रिखाएं जितनी अधिक मात्रा में हो उत सेंस देता है, ऐसे व्यक्ति की छटी इंदरी स्क्रिया रहती है, आने वाली घटनाओं का पूरवा अभास, ऐसे व्यक्ति को बाखू भी हो जाता है, यानि कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी मित्र या रेलेटिव के साथ होने वाला हो, ऐसी चीजों का अभास ऐसे व्यक्ति को भगू भी हो जाता है इसके साथ एक और चिन आपको नजर आएगा यहां पर बनता हुए क्रॉस का चिन यह क्रॉस का चिन आपको इनकी हार्ट लाइन और इनकी माइन लाइन के दोनों के बीच में बनता हुआ नजर हैगा इस तरह का क्रॉस का चिन जिसको मिस्टिक क्रॉस का नाम दिया जाता है इसा चिन होने से नेटिव की रूची उकल्ट साइंसिस में रहती है जैसे ही है पामिस्टि रै, एस्ट्रॉलोजी है वास्तु है रेकी है ऐसी चीजों में रूचिधिक हो सकती है और ऐसे नेटिव इन चीजों में से किसी चीज को सीखने की कोशिश भी कर सकते हैं और उसमें कामयाबी हासिल भी कर सकते हैं जिनके हाथ पर इस तरह का मिस्टिक क्रॉस हाट लाइन और माइंड लाइन के बीच में बनता हो आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी मेजर रिखाओं को उसके बाद हम चेक करेंगे इनके लोवर माउंट्स को भी तो यहाँ पर अगर मैं इनकी हाट लाइन की बात करूं तो आपको एक बिल्कुल straight type की heart line नजर आएगी इस तरह की heart line व्यक्ति को काफी practical बनाती है लेकिन साथ साथ यह है जो branch आपको guard of venus की नजर आएगी इस तरह की branch होने की वज़ाई से native कई बार काफी ज़ादा emotional mood में भी देखा जा सकता है थोड़ी emotional type की personality emotional type का touch इस तरह की branch जो उपर की तरफ रहती है व्यक्ति को देती है लेकिन overall इस तरह की straight heart line का होना अच्छा माना जाता है ऐसे व्यक्ति काफी practical सभाव के देखे जा सकते हैं heart line पर नीचे की तरफ ऐसी चोटी चोटी branches का होना कई बार emotional setbacks को बढ़ाता है यहाँ पर आप देखेंगे इनकी heart line में हलका सा tilt नजर आएगा इस सेरिया में आकर इस तरह का tilt native को later age में चलकर थोड़ी दिखतें blood pressure जैसी problems दे सकता है अगर हम mind line की बात करें तो आप देखेंगे mind line काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है इस तरह की मस्तिक्ष रेखा का होना indicate करता है कि native की memory अच्छी रहने वाली है यहाँ पर आप देखेंगे थोड़ा सा एक lower side पर चलती हुई रेखा का आगे बढ़ना जो थोड़ी over imagination को indicate करता है इस तरह की एक broken line सा सा चलना native की imaginary power को बढ़ाता है ऐसे व्यक्ति की कलपना शीलता काफी अधिक रहती है और इसी overthinking की वज़े से कई बार native को थोड़ा stress या तनाग होने की संभावनाई भी बढ़ जाती है चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी life line को तो आप यहाँ पर देखेंगे कुछ इस तरह से इनकी life line fate line का सहारा लेते हो काफी आगे तक बढ़ती हुई इस तरह की लंबी life line का होना indicate करता है कि native की age काफी लंबी रहने वाली है लगबग 80 के आसपास की age रहने की संभावनाई रहती है कुछ इस तरह की branches का बाहर की तरफ निकलना लंबी दूरी की यात्राओं को indicate करता है ऐसे व्यक्ति जीवन में काफी travel करते हैं विदेश यात्राओं करने का मौका भी ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में जरूर मिलता है आप देखेंगे यहाँ पे कुछ हलकी रिखाओं से आपको कुछ फिश जैसी अक्रीती यहाँ पर इन रिखाओं से बनती हुई नजर आएगी इस तरह का चिन अगर केतू परवत के ओपर बने तो यहाँ नेटिव को लाइफ में कई बार लंबी दूरी की यात्राएं देता है विदेश यात्राओं के सासत ऐसे व्यक्ति को चीवन में कई बार अचानक धनलाब होने की समभावनाएं भी बढ़ जाती है इस तरह की फिश का सिंबल होने से के वर इंशोरेंस के जरीए या इन्हेरिटेंस के जरीए धन मिलने की समभावनाएं काफी अधिक रहती है चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके लोर माउंट्स को आप यहाँ पर देखेंगे इनका चंदरपरवत का अरिया यहाँ पर बहुत जादा नाग्टिफ चिन नहीं है कुछ हलकी आड़ी रिखाएं मौचूद हैं जिस वजह से थोड़ी एंक्जाइटी नेटिव को रह सकती है लेकिन कोई भी मेजर इशू हमें इनके चंदरपरवत के जरीए नजर नहीं आ रहा अगर हम शुकर की बात करें तो शुकर का एरिया आपको यहाँ पर काफी उठा हुआ नजर आएगा उबरा हुआ शुकर परवत नेटिव को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं दलवाता है ऐसा व्यक्ति हर तरह की लग्जरीज को इंज्वाय करने वाला होता है फैमली के सुख ऐसे व्यक्ति के चीवन में रहते हैं जिनका शुकर परवत उभरा हुआ हो लेकिन साथ ही साथ आपको कुछ हलकी बारीक रिखाएं भी नजर आएंगी जिनें हम वरी रिखाएं यानि के चिंता की रिखाएं कहते हैं अगर शुकर परवत के उपर मौचूद होती है तो इनकी वज़य से समय समय पर फैमली लाइफ में थोड़ी डिस्टर्मेंस और मेरेड लाइफ में थोड़ी डिस्टर्मेंस हो सकती है लेकिन यहाँ पर कोई भी major issue married life में नजर नहीं आ रहा तो दोस्तों ये कुछ analysis थे इनके hand के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी स्वालों के जो आप एक ही वीडियो के तुरू दे पाऊं लेकिन फिर भी कोई न कोई चिनी या स्वाल रह जाता है तो इनसे request है यगर इनका कोई question pending है तो मुझे वर्टसेप पे message करें मेरा वीडियो watch करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद